नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं नॉलेजबच और आज के वडियो में हम रिव्यू करेंगे किरन पब्लिकेशन के रेलवे एंटीपीसी ग्रेजुएट लेवल के एक्जाम के लिए रेलवे एंटीपीसी दोजार चॉबिस पचीज से नॉन टेकनिकल पोस्ट के लिए दोस्तों यह बुक हैं दोस्तों इस स्टे ise 1 के लिए स्विट्षी 1 के लिए प्रैक्टिब्टीस वर्कस दोस्तों इसमें आपको प्रिवियेसальной कूश्ण पेपर भी देकने को मिली जाएंगे और 25 शेटव आपको देखने को मिलने वाले हैं तो यहां पर सबसे पहले 20 आपको practice set आपको देखने को मिलेंगे 5 आपको previous year set आपको देखने को मिलेंगे stage 1 के मतलब जो practice set है वो previous year पर अधारित है दोस्तो 35 रुपए MRP है अब यहाँ पर set में आपको यह दोस्तो English Hindi medium का है जिसमें set में आपको सबसे पहले इस तरह से आपको कोशन को divide करके दिया गया है ताकि आप अच्छे से अपनी तैयारी को कर सके और practice कर सके ठीक है और यहाँ पर दोस्तों इसे exam के बारे में बता दिया गया है साथ में आपको प्रिवेस एयर पेपर अंतिम में देखने को मिलेंगे तो इक्जाम के बारे में बता गया है कि कब जो भी है डिटेल इस exam के बारे में सारा कुछ आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है पूरा notification अब पहले मैंस के कुल मिलाके अगर हम बात करें तो सत्तर मतलब तीस को सनन और सबसे लास्ट में जी रेजनिंग के हैं तो रेजनिंग के कुल मिलाके यहाँ पर तीस को सन देखने को मिलेंगे टूटल सौ को सेट होता है आप लोगों को पता है यहाँ पर NTPC के exam में तो सॉल्योशन और दोस्तों काफी बहतरीन है जैसा कि आप दोस्तों देख पा रहे हैं कि यहाँ पर 3-4 पॉइंट में एक ही question को explain किया गया जिससे आप मुल्टिपल question एक question से त्यार कर सकते हैं तो solution दोस्तों काफी बहतरीन आपको देखने को मिलेगा और printing quality दोस्तों इस बुक का काफी ज्यादा अच्छा एंसर की दिया हुए इस बुक के बाद है solution डिटेल में भी दिया हुआ है ठीक है और बुक दोस्तों आप ले सकते हैं लिंक आपको description में मैं दे दूंगा तो बुक में कोई कमी मुझे ने लग रही है बुक दोस्तों काफी ज अगर आपको subject wise लेना है तो reasoning का भुक ले सकते है question bank के उसके बाद समाने विज्ञान का ले सकते हैं उसके बाद mathematics का ले सकते हैं उसके बाद समाने अध्यात का ले सकते हैं और इन चारों को बनाने के बाद इसे practice के लिए एक जाम के दिरिश्ट्री कौन से ठीक है तो यह वोट कीजिए का thank you अपने वडियों आंते तक देखा अगले वडियों पे फिर से मिलते thank you